अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप लोग? मुझे यकीन है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह के हिफ्ज़ व ईमान में होंगे। आज के अपने इस वीडियो में हम लोग इन डिटेल बात करने जा रहे हैं why you should learn C programming language as a first programming language, कि हम लोगों को C programming language को as a first programming language क्यों सीखना चाहिए, वो कौन-कौन सी वजह है जिनकी वजह से C programming language सीखना हम लोगों के लिए ज़रूरी है। आप लोग फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि अपकमिंग वीडियो आप लोगों को बारी-बारी मिलती रहें। अब बात कर लेते हैं उन तमाम वजूहात की जिनकी वजह से C programming language as a first programming language programming की फील्ड में हम लोगों को ज़रूर सीखना चाहिए। Learn the basic of programming. Learn the basic of programming का मतलब ये है कि जो प्रोग्रामिंग की फील्ड है उसमें बेसिक की अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़रूरी है। और प्रोग्रामिंग की फील्ड में यानी प्रोग्रामिंग में जो बेसिक है वो वेरिएबल्स, वो control statements, loops, array and pointers हैं। अगर हम लोग इनके बारे में अच्छे से अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर लेते हैं तो हमारी प्रोग्रामिंग की जो बेसिक है वो स्ट्रॉन्ग हो जाती है। और C programming language में जो प्रोग्रामिंग की बेसिक है उसको कोड करना आसान है। और अगर हम लोग C programming language की जो बेसिक है उसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर लेंगे तो इससे फ़ायदा हमें ये होगा कि हम लोग दूसरी programming language को सीखना चाहते हैं तो हम लोग इजीली दूसरी प्रोग्रामिंग के कॉन्सेप्ट को भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं। C programming language की मदद से अगर हम लोगों ने प्रोग्रामिंग की बेसिक को स्ट्रॉन्ग कर लिया है तो हम लोग बड़े-बड़े software इजीली डेवलप कर सकते हैं। जिस तरह से एक बिल्डिंग की अगर बेस स्ट्रॉन्ग है तो उस पर मल्टीपल बिल्डिंग्स खड़ी की जा सकती हैं। बिल्कुल ऐसे ही अगर हमारी प्रोग्रामिंग की बेस स्ट्रॉन्ग होगी तो हम लोग बड़े-बड़े software इजीली बना सकते हैं। तो प्रोग्रामिंग की जो बेसिक है उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए C programming best. Why to learn C, यानी हम लोग C programming language को क्यों सीखना चाहते हैं, इसकी दूसरी वजह देखते हैं, वो है कंट्रोल कंप्यूटर मोर डायरेक्टली। यानी C programming language में जो हम लोगों ने software डेवलप करने होते हैं, अगर तो हम लोग हार्डवेयर के लिए डेवलप कर रहे हैं तो C programming language बेस्ट है। क्यों बेस्ट है? क्योंकि ये हार्डवेयर के लिए डायरेक्टली कंट्रोल रखती है, जिसकी वजह से हमारा जो प्रोग्राम है वो फास्टर रन करता है, और मेमोरी मैनेजमेंट हम लोग प्रोग्राम में एफिशिएंटली कर सकते हैं, यानी सी प्रोग्राम में लिखा हुआ कोड एफिशिएंट भी होगा और वो फास्टली रन भी करेगा। अगर हमारे पास स्मॉल डिवाइसेस हैं जिनके लिए हम लोग प्रोग्राम लिखना चाह रहे हैं, स्मॉल डिवाइसेस हैं तो उनमें जो रिसोर्सेज होते हैं वो लिमिटेड होते हैं, gadgets में भी रिसोर्सेज लिमिटेड होते हैं, तो फिर हम लोगों को C programming language का ही इंतखाब करना चाहिए क्योंकि वहाँ पे महदूद रिसोर्सेज होते हैं, लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं। तो इन लिमिटेड रिसोर्सेज को प्रोग्रामेटिकली कंट्रोल करना और उनको मैनेज करना C programming language की मदद से आसान होता है। अब बात करते हैं तीसरी वजह की, जो कि है make program for different computers. यानी इसका मतलब ये है कि हम लोगों ने c language में कोई कोड लिखा है, कोई प्रोग्राम लिखा है, तो वो कोड या प्रोग्राम हम लोग मुख्तलिफ कंप्यूटर्स पर उसको रन कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ सिंपल सी मॉडिफिकेशन के साथ। यानी अगर हम लोग कंप्यूटर्स की टाइप्स की बात करें तो मार्केट में बहुत सी किस्म के कंप्यूटर मौजूद हैं, आप लोग गूगल भी कर सकते हो और जिससे आप लोग जानोगे कि कितनी टाइप्स के कंप्यूटर हैं। तो हम लोगों ने जो software C language में लिखा है तो वो मुख्तलिफ़ अकसाम के कंप्यूटर्स में रन करेगा और मोर एफिशिएंटली रन करेगा। तो एक वजह ये भी हो सकती है C programming language को as a first programming language सीखने की कि हम लोग अगर c language में कोई software लिखेंगे तो वो मल्टीपल कंप्यूटर्स यानी मुख्तलिफ़ अकसाम के कंप्यूटर्स के ऊपर रन हो। अब हम लोग बात करते हैं फोर्थ वजह की, वो है वर्क विद ओल्डर software. इसका मतलब क्या है कि C programming language एक ओल्ड प्रोसीजरल programming language है और C programming language जब ओल्ड प्रोसीजरल programming language है तो इसका मतलब है इसमें बहुत से software डेवलप हो चुके हैं इस लैंग्वेज में और उनमें कोई नई अपडेट शामिल करनी है तो C programming language का जो डेवलपर है वो ही कर सकता है। या फिर ओल्ड प्रोसीजरल programming language है तो इसके बहुत से टूल्स भी डेवलप हो चुके हैं और जिसकी मदद से हम लोगों की जो coding की एफर्ट है वो काफ़ी हद तक सेव हो जाती है। तो इसलिए भी मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप लोग C programming language को ज़रूर सीखें। उसके बाद हम लोग जॉब के पॉइंट ऑफ व्यू से और लास्ट वजह डिस्कस कर लेते हैं, वो है गेट जॉब चांसेस। यानी जॉब के जो चांसेस हैं वो यहाँ पे बढ़ जाते हैं और अच्छे चांसेस हैं और किन किन कंपनीज में जो c language का डेवलपर है वो जॉब करता है, यानी वो वाली कंपनीज जो कि सिस्टम software डेवलप कर रही हैं। अब सिस्टम software की बहुत सी टाइप्स हैं, यानी जो कुछ अगर आप लोगों ने कोई डिवाइस बनाई है, कोई गैजेट बनाया है या कंपनी ने बनाया, आप लोग उसके लिए प्रोग्रामिंग करना चाहते हो तो उसके लिए सिस्टम software आपको लिखना पड़ेगा या ड्राइवर लिखना पड़ेगा, और वो किस में लिखा जाता है? C programming language में लिखे जाते हैं, क्योंकि ये हार्डवेयर के लिए डायरेक्टली एक्सेस रखते हैं और c language का कोड जो है मोर एफिशिएंटली रन कर सकता है, और उन इंडस्ट्रीज़ में जो सिस्टम software डेवलप करती है आपके जॉब के चांसेस हैं। एम्बेडेड सिस्टम बनाना चाहते हो आप लोग या वैसी फील्ड में जाना चाहते हो, उस कंपनी में जॉब करना चाहते हो जहाँ पे एम्बेडेड सिस्टम बनते हैं, तो वहाँ पे आपको जॉब मिल सकती है। Real time applications, real time applications जो डेवलप होती हैं, अगर आप लोग वो डेवलप करना चाहते हो तो फिर उनके लिए C programming language भी बेस्ट है। आप लोग gaming की फील्ड में जाना चाहते हो, गेम डेवलप करना चाहते हो, या जो कंपनियां गेम डेवलप कर रही हैं और वो चाहती हैं कि जिस डिवाइस पे हमारी गेम रन करेगी उसके लिमिटेड रिसोर्स हैं और वो उसको कंट्रोल और मैनेज करेगी, तो उसके लिए भी C जो है बेस्ट है। आई होप आप लोग काफ़ी हद तक क्लियर हो चुके हो कि why you should to learn C programming language as a basic programming language. अगर आप लोग फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो आप लोगों को बारी बारी मिलती रहे। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। बाय।